आज मैं लाई हूँ आपके लिए साबूदाना से बनने वाली ये स्पेशल खिचड़ी जो कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। किसी भी व्रत में आप इसे बना सकते हैं, चाहे वो Navratri हो, चाहे वो फलाहार, कोई भी व्रत हो। जो जन्माष्टमी पे व्रत रखते हैं उनके लिए भी ये रेसिपी परफेक्ट है। नाम तो इसका खिचड़ी है, पर ये खिचड़ी जैसी बिल्कुल भी नहीं है, टेस्ट इसका ज़बरदस्त है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। मैं जो यहाँ पे क्वांटिटी की मेजरमेंट दूंगी वो पर पर्सन के हिसाब से होगी। एक चौथाई कप लेना है साबूदाना। इसे कम से कम तीन घंटे पहले भिगो के रखना है, जो मैंने ऑलरेडी भिगो के रखा हुआ है। भिगोने के बाद ये ऐसे फूल जाएगा, कम से कम तीन गुना हो जाएगी इसकी क्वांटिटी। देखिए बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा ये। अब इसे छन्नी में पसाना है, तो उसके लिए एक बाउल लेंगे, उस पर रखेंगे छन्नी। अब ये साबूदाना छान लेंगे, सारा पानी ड्रेन ऑफ होने देंगे और इसे पंद्रह से तीस मिनट के लिए ऐसे ही पसा के रखना है ताकि ये और खिला खिला सा हो जाए और एक एक दाना अलग दिखे। जब तक कि ये होता है हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। एक छोटा आलू लेंगे और इसे छील लेंगे। ये बॉइल्ड आलू है। छीलने के बाद इसे कट कर लेना है। मैं जैसे इस वीडियो में करके दिखा रही हूँ, एक कट बीच में लगाना है, एक कट साइड में, और इसे बारीक बारीक कट कर लेना है। बारीक कट करने का फ़ायदा ये होता है कि हर बाइट में आपको जो है ना आलू का फ्लेवर ना बहुत अच्छे से आएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे और ऐसी बढ़िया बढ़िया टेस्टी recipes भी आपके साथ शेयर होती रहे। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे डेढ़ टीस्पून घी। फ्लेम को लो ही रखना है। जैसे ही घी गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। हींग यहाँ पे इसलिए मैंने ऐड नहीं की है क्योंकि ये व्रत स्पेशल रेसिपी है। आप चाहें तो बिना व्रत के भी खा सकते हैं, उसमें आप हींग डाल सकते हैं। जैसे ही जीरा थोड़ा सा भुनना शुरू हो जाए तो इसमें मैं ऐड करूँगी ग्रीन चिली, हरी मिर्च। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधी हरी मिर्च बारीक कट करके ऐड करी है। सौटे कर लेंगे इसको। हरी मिर्च पहले ऐड करने से क्या होगा, इसका थोड़ा सा तीखापन जो है वो कम हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी आधा टीस्पून मूंगफली। इसको रोस्ट करना है इसलिए हमने पहले ऐड किया है। अच्छे से रोस्ट हो जाए, हल्का सा कलर आप देख सकते हैं चेंज हो जाएगा, तो इसमें ऐड कर देंगे आलू। आलू को भी रोस्ट करना है, कंटिन्यूसली स्टर करना है। फ्लेम को लो ही रखिएगा, बीच में मीडियम कर सकते हैं आप, पर उसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा टीस्पून सेंधा नमक।
साथ ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है वन एट टीस्पून काली मिर्च, वन एट टीस्पून ही लाल मिर्च। वन एट टीस्पून का मतलब है एक चौथाई से भी आधी। जो लाल मिर्च मैंने यहाँ पे ऐड की है वो कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। सारे मसालों को अच्छे से सौटे कर लेंगे। आप देखेंगे आलू पे एक कोटिंग हो चुकी है। अब इस टाइम पे हम फ्लेम लो ही रखेंगे और इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे साबूदाना जो हमने पसा के रखा था। आप देख सकते हैं कितना खिला खिला सा हो गया है ये। इसको हल्के हाथ से बिल्कुल मिक्स करना है। लो फ्लेम पर ही इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आ गया है देगी मिर्च की वजह से। झटपट बनने वाली ये व्रत स्पेशल रेसिपी बहुत ही टेस्टी डिलीशियस है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया इसमें ऐड कर देंगे, पर जैसे ही ये हो जाए तो फ्लेम ऑफ करके इसमें आधा सा नींबू निचोड़ दीजिए, फिर सर्व कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। कोई और सजेशन या कोई और रेसिपी की फरमाइश हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.